सुप्रभात बच्चों, मैं आपकी हिंदी की टीचर आज आपकी कक्षा सात की हिंदी पाठ्य पुस्तक कदम से पाठ सत्रह अध्यापक के नाम पत्र पढ़ाने जा रही हूँ। पत्र शैली में लिखा गया यह पाठ बहुत प्रेरणादायक है। इसमें अमेरिकी राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन ने अपने पुत्र के अध्यापक को एक पत्र लिखा है, जिसमें अध्यापक के द्वारा किसी विद्यार्थी को ईमानदार, विवेकशील, परिश्रमी, धैर्यवान, आत्मनिर्भर बनाने के साथ साथ अपने विचार स्वयं बनाने पर बल दिया है, ताकि उसको अपने आप पर भी पूरा विश्वास हो। अमेरिका के मशहूर राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन ने अपने बेटे के हेडमास्टर को एक चिट्ठी लिखी थी। बरसों बाद भी एक पिता की सलाह आज उतनी ही खरी है जितनी कल थी। चिट्ठी कुछ इस तरह थी, उसे बहुत कुछ सीखना है। मैं जानता हूँ कि सभी इंसान ईमानदार और सच्चे नहीं होते, लेकिन हो सके तो उसे किताबों के जादू के बारे में सिखाइए। इसके अलावा हो सके तो उसे चीज़ों के बारे में सोचने का वक्त भी दीजिए, ताकि पंछियों के आसमान में उड़ान भरने, मधुमक्खियों के धूप में थिरकने और हरे बड़े पहाड़ों पर फूल में के खिलने के रहस्यों को पर वह सोच सके। स्कूल में उसे सिखाइए कि धोखा देने से असफल होना अच्छा है। किसी को धोखा नहीं देना चाहिए, इससे तो अच्छा है कि हम सफल ही ना हो उस कार्य में। भले ही दुनिया उसके विचारों को गलत बनाए, लेकिन वह अपनी सोच पर भरोसा रखना सीखे। उसे विनम्र के साथ विनम्रता और सख्त इंसानों के साथ सख्ती करना सिखाए सिखाइए। उसे इतनी ताकत दीजिए कि वह लकीर का फकीर होकर भीड़ के साथ न चल पड़े। उसे सिखाइए कि वह उसकी बातें सुने, लेकिन उन्हें सच की कसौटी पर कसे और केवल सही चीज़ों को ही मंजूर करे। उसे सिखाइए कि कैसे दुख में भी हंसा जाता है, कि आंसू अगर बहें तो उसमें कोई शर्म नहीं है। उसे सिखाइए कि सनकी लोगों को झिड़क दे और बहुत मीठी मीठी बातों से सावधान रहे। अपनी ताकत और दिमाग की ऊंची कीमत तो लगाए, लेकिन अपने दिल और आत्मा का सौदा ना करे। उसे सिखाइए कि अगर उसे लगता है कि वह सही है तो सामने खड़ी हुई चीखती भीड़ को अनु अनसुना कर दे। उसके साथ नरमी से पेश आइए, लेकिन हमेशा गले से लगाकर मत रखिए, क्योंकि आग में तपकर ही लोहा फौलाद बनता है। उसे इतना बहादुर बन, बनाइए कि वह आवाज़ उठा सके। इतना धैर्यवान बनाइए कि बहादुरी दिखा सके। उसे खुद में भरोसा करना सिखाइए ताकि वह इंसानियत में भरोसा रख सके। मेरी उम्मीदें ढेर सारी हैं, देखते हैं कि आप क्या कर सकते हैं। मेरा बेटा एक अच्छा बच्चा है। ये सब किसने लिखा है? इब्राहिम लिंकन ने। बच्चों, इससे हमें यह शिक्षा मिलती है कि सभी मनुष्य ईमानदार व सच्चे नहीं होते। और ये ये इब्राहिम लिंकन का जीवन परिचय है, एक बार इसे पढ़ना आप और याद करना। और ये शब्द पोटली है, इसे आप एक बार देखना और याद करना। ये आपके कुछ प्रश्न उत्तर दिए गए हैं जिन्हें बच्चों आपके गृह कार्य में दे दिया जाएगा, बता दिया जाएगा। धन्यवाद।